Hello friends, I am your study mate SARIKA RAMOLA और आज हम एक बार फिर से करने वाले हैं uttarakhand current affairs मई 2023 को। Friends, ये बहुत एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं, इनको आप ज़रूर देखिएगा। जो मैं इनसे रिलेटेड आपको समझाऊंगी वो भी आप नोट डाउन करिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो करंट अफेयर है वो नहीं पूछा जाता, बल्कि उससे रिलेटेड कोई और पॉइंट होंगे तो वो पूछ लिए जाते हैं। साथ ही हम लोग देख लेंगे कि नेशनल और इंटरनेशनल कुछ करंट अफेयर बन रहे हैं तो वो भी मैं साथ में आपको बता दूंगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में स्थित किस आश्रम को विश्व के आध्यात्मिक और ध्यान केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा? तो किस हिसाब से है ये? पूरे वर्ल्ड के हिसाब से, पूरे विश्व लेवल की है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। और ऐसा कौन सा आश्रम है? तो राइट आंसर हो जाएगा ढोल आश्रम। ढोल आश्रम की बात करेंगे तो कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि ढोल आश्रम कहाँ है, तो कहाँ हो जाएगा? अल्मोड़ा में हो जाएगा। दुनिया का जो सबसे भारी श्री यंत्र है वो भी कहाँ में है, कहाँ पे है? ढोल आश्रम में है, ठीक है, जो अल्मोड़ा में है। इसके अलावा अगर कभी इसका पूरा नाम पूछ लिया जाएगा तो इसका पूरा नाम है श्री कल्याणिका हिमालयन देवस्थानन, ठीक है, याद रखिएगा इसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में उत्तराखंड के किस व्यक्ति या महिला को ग्लोबल इंस्पिरेशन अवार्ड और फैशन फेस्टिवल में फ्रेश फेस ऑफ बॉलीवुड के रूप में सम्मानित किया गया? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार ऐसे क्वेश्चन जो फिल्म है उत्तराखंड की, फिल्म इंडस्ट्री उत्तराखंड की, उससे पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आरुषि निशंक हो जाएगा। और आप जानते हैं कि ये किसके हैं, जो पूर्व हमारे शिक्षा मंत्री रहे हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री और उत्तराखंड के, अ, सीएम भी रहे हैं, अ, निशंक पोखरियाल जी, उनकी, अ, बेटी हैं ये डॉक्टर आरुषि निशंक, जो कि वर्तमान में क्या हैं, उत्तराखंड की प्रसिद्ध अभिनेत्री हैं, फिल्म निर्माता और सामाजिक कार्यकर्ता, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में हाल ही में किस मंदिर को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया जाएगा? इस पर लंबे समय से चर्चा हो रही है और अब फाइनल की तरफ है ये डिसीजन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तुंगनाथ। और तुंगनाथ की बात करेंगे तो पंच केदार में से एक केदार है तुंगनाथ। और उत्तराखंड का क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जाता है, उत्तराखंड का सबसे ऊंचाई पर स्थित मंदिर कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तुंगनाथ हो जाएगा। भगवान शिव की, अ, भुजाओं की पूजा की जाती है तुंगनाथ में, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। चलिए, और रुद्रप्रयाग जनपद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ताशकंद में आयोजित पांचवी यूथ चैंपियनशिप में उत्तराखंड के किस खिलाड़ी को 1500 मीटर में स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, इस रेस में, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रियांशु इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार जो पांचवी यूथ, अ, एशियन चैंपियनशिप है इसको भी जरूर देखिएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 मई से 19 मई तक आयोजित मसूरी में लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन, अ, प्रशासनिक अकादमी में किन देशों के सिविल सेवक भाग लेंगे? एक आयोजन होगा जिसमें सिविल सर्वेंट भाग लेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मालदीव और बांग्लादेश दोनों के। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों हो जाएगा, क्योंकि इसमें मालदीव और बांग्लादेश के जो सिविल सर्वेंट हैं वो भाग लेंगे, ठीक है। और इसके अलावा जो भारत में आईएएस हैं वो जो अपना प्रशिक्षण लेते हैं, कहाँ लेते हैं? मसूरी में स्थित जो लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक एकेडमी है इसमें लेते हैं, ठीक है। चलिए छठवां क्वेश्चन है, दिल्ली में आयोजित पर्यटन शिखर सम्मेलन में उत्तराखंड की किस पर्वत श्रेणी को बेस्ट माउंटेन डेस्टिनेशन का अवार्ड मिला है? तो ऐसे क्वेश्चन बहुत बार बन जाते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुनस्यारी हो जाएगा। और कहाँ पड़ता है? पिथौरागढ़ जनपद में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देवभूमि उत्तराखंड को ड्रग्स मुक्त बनाने की दिशा में किस वर्ष तक ड्रग्स फ्री देवभूमि बनाने की घोषणा की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2025 तक, ठीक है। और आप याद रखिएगा कि इसके लिए बहुत तेज़ी से काम हो रहा है, लेकिन वो काम हो क्या रहा है दिखाई दे नहीं रहा है, ठीक है। तो आपके पास जो क्वेश्चन आएगा बेसिकली किससे आएगा कि कौन से साल में उत्तराखंड को ड्रग्स फ्री कर दिया जाएगा, तो 2025 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, न्यूज़पेपर आप लोग पढ़ते होंगे। हाल ही में सुशीला बलूनी का निधन हो गया, वह थी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो राज्य आंदोलनकारी थी, इसे ध्यान रखना, ठीक है। ऑप्शन में आपके स्वतंत्रता सेनानी भी आएगा जो गलत होगा, बल्कि क्या होगा? राज्य आंदोलनकारी थी कौन? सुशीला बलूनी। और इनके निधन की तिथि भी पूछ ली जा सकती है जो कितनी है, 9 मई 2023 को, ठीक है। और उत्तराखंड राज्य आंदोलन में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। साथ ही राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष भी रही हैं, अधिवक्ता भी रही हैं, और इन्होंने मेयर का जो इलेक्शन है वो भी लड़ा था लेकिन जीत नहीं पाई थी। और जो भी ज्वलंत मुद्दे उत्तराखंड में हमेशा रहे हैं उन सब में ये आगे रही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस जिले में तितली महोत्सव का आयोजन किया गया? बहुत सेंसिटिव चीज़ें होती हैं, इसलिए जो ये ऐसे क्वेश्चन हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टिहरी गढ़वाल। और टिहरी गढ़वाल के देवल सारी में, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, कई बार सीधे भी जगह पूछ ली जाएगी। तो तितली महोत्सव टिहरी गढ़वाल देवलसारी में, ठीक है। चलिए दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। नौवां क्वेश्चन है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर क्या है? टिहरी गढ़वाल है, ठीक। चलिए दसवां क्वेश्चन है, लंपी वायरस किससे संबंधित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पशुओं से संबंधित है ये। और बेसिकली अगर बात करेंगे तो गाय और भैंस में फैल रहा है, जिसे क्या कहते हैं, गौवंशीय और महिषवंशीय जो एनिमल्स हैं उनमें फैल रहा है ये, ठीक है। तो कभी ऑप्शन में आ सकता है आपके, इसलिए आपको ये भी ध्यान रखना है।
पूरे भारत में फैला हुआ है और सत्तर हज़ार से ज़्यादा जो पशु हैं उनकी जान जा चुकी है इसमें। और इसमें क्या होता है कि जो संक्रमित पशु हैं उनसे बहुत तेज़ी से ये वायरस फैलता है और इनके स्किन त्वचा से संबंधित है ये, ठीक है। तो पूरे भारत में था ये। राजस्थान की बात करेंगे, मध्य प्रदेश हो गया, यूपी हो गया, यहाँ पर बहुत राज्यों में और बड़ी तेज़ी से फैला। और इसके बाद अगर बात करेंगे जो उत्तराखंड के सीमावर्ती जिले हैं जैसे पिथौरागढ़ हो गया, तो यहाँ पर भी ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है, ठीक है। तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है, इसे ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, तो दस क्वेश्चन हमारे उत्तराखंड के हो गए हैं और अभी ये लेटेस्ट जो करंट अफेयर था इतना ही था, और आएगा तो मैं आपको बताती रहूँगी। और जो एग्जाम ओरिएंटेड है मैंने वही करवाया है, ठीक है। इसे हमेशा ध्यान रखिएगा इस बात को, क्योंकि हम यहाँ पे न्यूज़ तो नहीं पढ़ सकते हैं ना, तो इसलिए हम एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ ही पढ़ेंगे। अब हम बात कर लेते हैं देश विदेश की, और यहाँ भी बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, तो मैंने कहा कि एक साथ इसको मर्ज कर लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत आसियान के समुद्री अभ्यास के दौरान किस पड़ोसी देश ने जासूसी जहाज तैनात कर दिए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन। और आप देखेंगे भारत और आसियान जो संगठन है, हालांकि भारत आसियान का देश नहीं है, सदस्य देश नहीं है, लेकिन पहली बार भारत और आसियान संगठन के बीच समुद्री अभ्यास स्टार्ट किया गया था, ठीक है, जिसे इंडियन नेवी ट्रैकिंग कहते हैं। लेकिन चीन ने क्या किया, इस बीच अपना ज-, जो जासूसी जहाज़ है उसे इसके अगल-बगल लगा दिया, जिसकी वजह से ये अभ्यास बंद करना पड़ा, ठीक है। तो एक बहुत संवेदनशील मुद्दा है ये कि इस प्रकार की घटना, ठीक है, वर्तमान में भी हो रही है, जबकि ये चीज़ें कब देखने को मिली थी, कोल्ड वॉर जब चल रहा था उस दौरान पे, लेकिन वर्तमान में भी फिर से वही चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। ये जो अभ्यास हुआ ये दो से आठ मई सिंगापुर में हुआ, ठीक है। तो बेसिकली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कहाँ पे हुआ, सिंगापुर हो गया, और किस देश ने अपना जहाज, जो जासूस जहाज था वो तैनात किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पड़ोसी देश में पूर्व पीएम इमरान खान की गिरफ्तारी हुई, इसके बाद हिंसा भड़क गई और आर्मी हेडक्वार्टर पर हमला कर दिया गया। आप जानते हैं आपका पड़ोसी देश है पाकिस्तान, ठीक है। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री रहे इमरान खान, जिन पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, और अगर आप देखेंगे तो बहुत बुरी स्थिति इस समय पाकिस्तान की है और इन पर क्या है, भ्रष्टाचार के आरोप हैं। तो ऐसे जो बेसिक क्वेश्चन है कई बार वो भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन कॉप 28 सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यूएई हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है।
और आपको मैं बताऊं किससे रिलेटेड है ये, जलवायु परिवर्तन पे जो सम्मेलन होते हैं इससे रिलेटेड है। कई बार सीओपी की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज इसका पूरा नाम है, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिखित पुस्तक made in India 75 years of business and enterprise किसने लिखी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमिताभ कांत हो जाएगा। और नीति आयोग के क्या रहे हैं? ये पूर्व सीईओ रहे हैं, ठीक है, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है, कौन सी? Made in India 75 years of business and enterprise. इसमें है एक ऑप्शन बोरिया मजूमदार और के के सैलजा, तो इनकी एक हाल ही में पुस्तक का विमोचन हुआ है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे आप कौन सी पुस्तक। और एक मैंने करंट अफेयर करवाया था, उसमें बताया था कि बोरिया मजूमदार की कौन सी महत्वपूर्ण पुस्तक अभी उसका विमोचन हुआ, तो इसका नाम भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है, वरना हमारे करंट अफेयर पढ़ने का फ़ायदा क्या है फिर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के जम्मू कश्मीर के बाद किस जगह पर लिथियम के भंडार प्राप्त हुए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। लेकिन अगर आप देखेंगे जो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है इसने बताया है कि अभी किसी प्रकार की पुष्टि नहीं हुई है, ठीक है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे, जब वो पुष्टि कर लेंगे कि ऐसी कोई सूचना है तब इस आंसर को राइट मानेंगे हम लोग, ठीक है, कि राजस्थान में जम्मू एंड कश्मीर से भी बड़े लिथियम के भंडार प्राप्त हुए हैं। अब लिथियम इतनी चर्चाओं में है, जम्मू एंड कश्मीर में भी बहुत बड़ी मात्रा में मिला है, तो इसके आप ध्यान रखिएगा कि लिथियम का जो संकेत है वो क्या है, एल आई है, और इसके परमाणु क्रमांक की बात करेंगे तो वो तीन है, और परमाणु भार की बात करेंगे तो six point nine four one है, ठीक है। तो कभी ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं जनरल साइंस के जो हमारा साइड होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने basic plan on ocean policy को अपनाया है? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जापान हो जाएगा, ठीक है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स का पहला हेरिटेज सेंटर कहाँ स्थापित हुआ जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री ने किया? तो रक्षा मंत्री कौन है वर्तमान में? हमारे राजनाथ सिंह जी हैं। और जो पहला हेरिटेज होगा इंडियन एयरफोर्स का वो कहाँ पे होगा? चंडीगढ़ में, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीकॉम लाइसेंस पाने वाली चौथी प्राइवेट कंपनी का नाम बताएं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जूम हो जाएगा, ठीक है। जूम से आप सब वाकिफ़ हैं, जो कोरोना टाइम पीरियड था यहाँ पर सबसे ज़्यादा पता चला है इन चीज़ों का। जो पहली टेलीकॉम लाइसेंस प्राप्त करने वाली कंपनी एयरटेल, फिर उसके बाद जियो और फिर वोडाफोन आइडिया जो वी आई है वो, और चौथे नंबर पे हो गई है जूम। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में 200 जिलों में प्रधानमंत्री शिक्षा मेला का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौशल विकास एवं, देखिए हाँ ये गड़बड़ हो रखा है यहाँ पे, कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्रालय इसका पूरा नाम है, ठीक है, एवं मैं लिख देती हूँ, उद्यमशीलता मंत्रालय, ठीक है, इसके द्वारा इसका आयोजन किया गया है। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये मंत्रालय किसके पास है इस टाइम पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सतत विकास शिखर डब्ल्यू एस डी एस यानी वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट सम्मेलन 2023 का आयोजन हुआ, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत की नई दिल्ली में हुआ, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। और यहाँ ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2023 नई दिल्ली। चलिए इक्कीसवां क्वेश्चन है, आईबीए यानी इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के नई दिल्ली में किया जाएगा, ठीक है। आपके पास कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इसकी स्थापना कब हुई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1946 में इसकी स्थापना हुई और इसका मुख्यालय है लुसाने में, ठीक है। और ये कहाँ पे पड़ता है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। चलिए, अगर आप लोगों को थोड़ा बैकग्राउंड म्यूजिक आएगा तो शादियों का सीजन है, थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा, बस होने ही वाला है, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा, ठीक है। चलिए बाईसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में किया जाएगा ये, ठीक है। इससे पहले कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि जो राष्ट्रमंडल खेल हुए थे पिछली बार वो कहाँ हुए थे, तो 2022 में संपन्न हुए वो बर्मिंघम में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और राष्ट्रमंडल खेल में जो कॉमनवेल्थ गेम होते हैं इनमें कौन से देश भाग लेते हैं? ऐसे देश भाग लेते हैं जिनमें ब्रिटिश ने रूल रेगुलेशन किया हो, जो उसके उपनिवेश रहे हों, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और प्रत्येक चार साल के बाद कॉमनवेल्थ गेम होते हैं, जो 2026 में कहाँ होने वाले हैं? Victoria, Australia. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय एथलीट ने पुरुषों की स्पर्धा, सॉरी पुरुषों की ट्रिपल जंप स्पर्धा का नेशनल रिकॉर्ड बनाया है? इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेशनल रिकॉर्ड बना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रवीण चित्रवेल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाइडन प्रशासन में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीरा टंडन हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं जो प्रशासन, जो अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने अपने प्रशासन में किस किस को इंक्लूड करा है और किस क्षेत्र में, तो ऐसे क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया है हमारे Uttarakhand national international important current affair. और अब आपके लिए होमवर्क है दो क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला है, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? कई बार क्या होता है कि हम जो daily current affairs है वो तो पढ़ रहे हैं, लेकिन जो वर्तमान हमारे पदाधिकारी होते हैं बड़े बड़े, हम वो भूल जाते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है नई दिल्ली में, उसके चीफ जस्टिस कौन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रपति ने, जो राष्ट्रपति हैं हमारी द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने वर्ष 2023 में कितने वीरता पुरस्कार, जिसमें शौर्य चक्र और कीर्ति चक्र इंक्लूड हैं, प्रदान किए हैं, ठीक है। आपको टोटल नंबर बताना है, अलग-अलग नहीं, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए। बाकी जो हमारा हिंदी है वो चल रहा है, और कुछ बच्चे चाहते हैं कि मैं ज्योग्राफी और उत्तराखंड भी इसमें आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवाऊँ, तो मैं यहाँ पे अकेले इस पे पूरा काम करती हूँ, तो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो जाता है, तो इसलिए मैं धीरे-धीरे कर पाऊँगी, ठीक है। लेकिन मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं आपका सिलेबस कंप्लीट कराऊँ और डेली आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊँ, ठीक है, ताकि आप टच में बने रहेंगे। और जैसे ही हमारा हिंदी कंप्लीट होता है तुरंत मैं उत्तराखंड ज्योग्राफी स्टार्ट कर लूँगी, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं कि कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो मैं उस पर भी वीडियो बना सकती हूँ, अगर आप बोलेंगे तो, ठीक है। कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, पढ़ते रहिए।